बाजबा सोलन में जीत हासिल करने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगा रही है। स्थेर सरकार दे सकती है। इसलिए कॉंग्रेस की जांसे में आकर अपना भूट खराम ना करें और भाजबा को विजई बनाए। हम लोगों के लिए तो एक जिसको होते हैं एनर्जी बूस्टर के हमारे राष्टी अध्यक्षी एक छोटी सी जगा में आकर लोगों से मिले और हमें उन्होंने अपना आशिरवात दिया। देखें राज नहीं रिवाज बदलेंगे भारतिय जन्ता पार्टी इस बार परचम लहराईगी। प्रत्रा खंसे है देरा दून से मैं पार्टी का मंडल अध्यक्ष रूँ और यहां परचार में लगे हैं क्योंकि भारत माता के लिए भारती जन्ता पार्टी का आना ज़रूर ही है देश के लिए इसलिए जन्मानत से आज आगरे करने और लेज़ें करने आए और आज दि देख जी भी यहां परस्तित हुए उन्होंने रोड़ सो किया और जन्मानक का जो जन्सलाव यहां उम्रा है हमें पूरा विश्वास है कि इसकी सबसे बड़ी पार्टी वारत जन्ता पार्टी के राश्ट्रे अध्यक्ष आना ने रोड़ सो किया और जन्ता का अभार समर् गया इसपार हिमाचल में रिवाज बदलना बिल्कुल तैया है और हिमाचल में भाच्वा की सरकार महुत की पुर्ण पहमत की सरकार बननाता है कल जो है माने रेंदर मोधी जी हमारे जो परधान मंत्रिया है और विश्व की सबसे बड़ी रांधितिक पार्डी के मुख्या है वो सोनन पहुंचे थे और उनको सुनने के लिए जो आम जन है उनका जो जन सलाब था वो आज कल सड़कों पे देखने को मिल रहा था और ठोड करना निशार्ट को टालना है और वो वोट मुस्तक पहुंचेगा आज हमारे राश्य जक्ष जो है श्री जगद प्रकाश नटाजी सोलन पहुंचे है यह जन संपर्क का भियान है इसमें आम जन है वेपारी है जो लोग जो रिदारी करने भी आम जन आए वह जो वोटर है स सबसे जगद प्रकाश नटाजी ने परस्नली उनसे अब बहुत अपील की है कि भाजपा को बोड़ दे